दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम BrahMos missile के एयर टू एयर वेरिएंट के बारे में बात करेंगे, जो कि एक एयर टू एयर missile के तौर पर काम करेगा और एक aewac killer missile होगी। ये एक 500 किलोमीटर की रेंज वाली aewac killer missile होगी, जो कि स्लो मूविंग टारगेट्स जैसे कि aewacs और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के अगेंस्ट काम करेगी और इसकी स्पीड मैक थ्री से ज़्यादा होने वाली है। 2019 में ऐसी रिपोर्ट आई थी कि ब्रह्मोस नेक्स्ट जनरेशन missile का एक एयर टू एयर वेरिएंट भी डेवलप किया जाएगा। ब्रह्मोस नेक्स्ट जनरेशन missile एक ऐसी एयर लॉन्च्ड missile होगी जिसका वजन काफ़ी कम होने वाला है। ये आमतौर पर su-30 MK aircraft से इस्तेमाल की जाने वाली ब्रह्मोस एयर missile से हल्की होने वाली है, जिससे ये हमारी एयर फ्लीट के दूसरे एयरक्राफ्ट से भी लॉन्च की जा सकती है। इस मिसाइल का वजन 1.5 टन होने वाला है, जो कि आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली ब्रह्मोस ए मिसाइल से तकरीबन एक टन हल्का है। इसी मिसाइल का एक aewac killer वेरिएंट बनाया जाएगा, जो कि ज़्यादा हल्का होगा और ज़्यादा स्लिकर डायमेंशंस वाला होगा। इस मिसाइल को हमारी एयर फ्लीट के सभी एयरक्राफ्ट में कैरी किया जा सकेगा, जिसमें L C tejas mark one A aircraft भी शामिल है। अभी तक BrahMos missile को केवल एंटीशिप और सरफेस रोल के लिए बनाया गया है। इसका जो एयर लॉन्च्ड वेरिएंट बनाया गया था वो भी एक air to surface missile variant था। अभी तक इस मिसाइल का कोई भी एयर टू एयर वेरिएंट नहीं था, लेकिन इस मिसाइल का स्ट्रक्चर ऐसा है और इसमें इस्तेमाल की गई टेक्नोलॉजी ऐसी है कि इस मिसाइल को एक very long range air to air missile में बदला जा सकता है। इसमें एक रैमजेट इंजन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण ये एक एयर टू एयर missile के तौर पर बहुत अच्छी तरह काम कर सकती है। रैमजेट इंजन टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि मीटियोर मिसाइल में भी इस्तेमाल की जाती है। इस टेक्नोलॉजी के साथ एक मिसाइल के अंदर ऑक्सीडाइजर को कैरी नहीं करना पड़ता है, बल्कि मिसाइल का इंजन खुद ब खुद हवा से ऑक्सीडाइजर को लेता है और अपने फ्यूल को बर्न करता है और थ्रस्ट जनरेट करता है, जिससे ऐसी मिसाइल्स काफ़ी हल्की हो जाती हैं और इनकी स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा होती है। यही कारण है कि ब्रह्मोस नेक्स्ट जनरेशन missile हल्की होने के बावजूद भी अपनी स्पीड और रेंज को मेंटेन कर पाएगी। ये नई मिसाइल काफ़ी लंबी दूरी की रेंज वाली होने वाली है। अभी तक ऐसा बताया गया था कि इस मिसाइल की रेंज 300 किलोमीटर तक होगी, लेकिन ऐसी रिपोर्ट्स हैं कि इस मिसाइल की रेंज 500 किलोमीटर तक होगी और इतनी रेंज को अचीव करने के लिए इसके साथ एक रॉकेट बूस्टर भी लगाया जा सकता है, जिसको फ्लाइट के दौरान डिस्कार्ड किया जा सकता है, यानी कि मिसाइल से हटाया जा सकता है। अभी तक हमारे देश ने su-30 MK aircraft से विम्पल आर थर्टी सेवन मिसाइल को टेस्ट फायर किया था, जो कि एक aewac killer missile थी। लेकिन जो विम्पल की मिसाइल है वो एक सॉलिड बूस्टर के ऊपर काम करती है और वहीं जो हमारी मिसाइल होगी वो एक रैमजेट इंजन के ऊपर काम करेगी, जिससे ये उसके मुकाबले में टेक्नोलॉजी वाइज काफ़ी आगे है।
इस मिसाइल की एंगेजमेंट रेंज 500 किलोमीटर तक होने वाली है और ऐसी रिपोर्ट्स है कि ब्रह्मोस कॉरपोरेशन इस मिसाइल में एक नए एनहेंस्ड एक्टिव रडार सीकर का इस्तेमाल करेगी, जो कि टर्मिनल होमिंग में यूज़ किया जाएगा। जब यह मिसाइल अपने टारगेट के 40 से 50 किलोमीटर करीब चली जाएगी, तब इसकी एक्टिव रडार होमिंग काम करना शुरू कर देगी और ये अपने टारगेट को खुद ढूंढकर उसको अटैक कर पाएगी। यहाँ पर आपको बता दें कि जब तक ये अपने टारगेट के करीब जाएगी, तब तक इसका इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम काम करेगा, जिसमें एक लिंक 16 डाटा लिंक इनपुट का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे ये अपने लॉन्च होने वाले एयरक्राफ्ट के साथ कनेक्टेड रहेगी। और जैसा कि हमारे su-30 MK aircraft के पास N zero one one M radar लगा हुआ है, जिसकी सर्च रेंज 400 किलोमीटर के करीब है, तो वो इसके पूरे फ्लाइट पाथ के दौरान इसको इनपुट्स देता रहेगा और इसके कोर्स को करेक्ट करता रहेगा। और जब ये मिसाइल अपने टारगेट के करीब पहुंच जाएगी तो तब ये अपने खुद के एक्टिव रडार सीकर के इस्तेमाल से अपने टारगेट को फाइंड आउट करेगी और उसको अटैक कर पाएगी। इस डाटा लिंक इनपुट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इसकी मदद से आप मिसाइल को बहुत अच्छी तरह गाइड कर सकते हैं और अगर उसके रास्ते को चेंज करना हो तो, तो उसको भी आप मिड कोर्स में ही चेंज कर सकते हैं। हमारी जो normal air to air missiles हैं, जैसे कि हमारी अस्त्र सीरीज़ की मिसाइल्स हैं, वो फाइटर जेट कैटेगरी के एयरक्राफ्ट के अगेंस्ट बहुत अच्छी तरह काम कर सकती हैं, क्योंकि जो फाइटर जेट कैटेगरी के एयरक्राफ्ट होते हैं वो काफ़ी मनूवरेबल होते हैं और ऐसे टारगेट के अगेंस्ट ऐसी ही एयर टू एयर मिसाइल्स काम करती हैं। लेकिन जो बहुत बड़े रडार क्रॉस सेक्शन वाले एयरक्राफ्ट होते हैं उनको टारगेट करने के लिए ब्रह्मोस aewac killer जैसी मिसाइल एक परफेक्ट मिसाइल है, क्योंकि इससे हमें बहुत ज़्यादा रेंज वाली मिसाइल मिल जाती है जो कि दुश्मन की एयर स्पेस के अंदर मौजूद किसी हाई वैल्यू टारगेट को भी टारगेट कर पाएगी। यहाँ पर आपको बता दें कि जब भी बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी और उसके बाद जब पाकिस्तान ने हमारे ऊपर अटैक किया था तो उनका जो स्ट्राइक पैकेज था उसमें पाकिस्तान की एयरफोर्स के साब 2000 ईरी ईवॉक सिस्टम भी लगे हुए थे। ये दो एवॉक सिस्टम पाकिस्तान के सभी एयरक्राफ्ट को गाइड कर रहे थे और उन्हें रडार पिक्चर दे रहे थे, लेकिन ये एयरक्राफ्ट कभी भी हमारी एयर स्पेस में एंटर नहीं हुए और ये पाकिस्तान की एयर स्पेस में रहकर ही उनके पूरे स्ट्राइक पैकेज को गाइड कर रहे थे। लेकिन अगर हमारे पास एक इतनी लंबी दूरी की रेंज वाली मिसाइल होती तो हम इन हाई वैल्यू एसेट्स को हमारी एयर स्पेस से ही टारगेट कर कर उन्हें डिस्ट्रॉय कर सकते थे, जिससे पाकिस्तान के पूरे स्ट्राइक पैकेज की इफेक्टिवनेस कम हो जाती और उन्हें ज़रूरी रडार पिक्चर नहीं मिलती और उनकी सिचुएशनल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा कम हो जाती और उन्हें टेक आउट करना बहुत आसान हो जाता। जैसा कि आप जानते हैं कि जब से aewacs जैसे प्लेटफॉर्म्स एयर वॉरफेयर में एंटर हुए हैं तो उन्होंने एयर वॉरफेयर का बिल्कुल रुख ही बदल कर रख दिया है, क्योंकि ये अपने फ्रेंडली एयरक्राफ्ट को बहुत अच्छी रडार पिक्चर प्रोवाइड करते हैं और इसीलिए ऐसा जरूरी हो जाता है कि ऐसे बड़े टारगेट्स जैसे कि aewacs एयरक्राफ्ट और दूसरे एयर रिफ्यूलर एयरक्राफ्ट को टेक आउट कर दिया जाए, जिससे दुश्मन की इफेक्टिवनेस काफ़ी कम हो जाए। यही कारण है कि ये मिसाइल हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट है और इस मिसाइल को अचीव करना हमारे लिए बहुत मुश्किल बात नहीं है, क्योंकि इसके लिए हमारे पास सभी बिल्डिंग ब्लॉक्स पहले से ही अवेलेबल हैं। ब्रह्मोस नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल के बारे में ऐसी जानकारी थी कि इसके डेवलपमेंटल ट्रायल्स 2024 तक शुरू हो जाएंगे, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि इसके डेवलपमेंटल ट्रायल्स उससे बहुत पहले शुरू हो जाएंगे और हमें BrahMos missile का एयर टू एयर वेरिएंट बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।